Hello friends, I am Mili Yadav and welcome to my YouTube channel Knowledge Etude Maths. Class 10th RS Aggarwal maths में exercise 11 का question number 12 है। If A is equal to 45 degree, verify that part 1 and part 2 है। पार्ट 1 में आपका sin 2a is equal to 2 sin A into cos A and part 2 में 2 cos, uh, cos 2a is equal to 2 cos square A minus 1 is equal to 1 minus 2 sin square A proof करना है। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं पार्ट 1 और जैसा कि इसमें प्रूफ करना है तो हम इसमें पार्ट 1 में ले लेते हैं L H S। L H S है आपका पार्ट 1 में, इसमें साइन टू ए, आप ए की वैल्यू पुट करेंगे तो sine two into forty five degree, sine forty five का 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 90 और 90 की वैल्यू होती है 1। इसे हम ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 1। फिर हम यहाँ पर आर एच एस प्रूफ करेंगे। आर एच एस है हमारा यहाँ पर 2 into sine A into cos A. 2 into sine A की वैल्यू है 45 डिग्री और कॉस ए की वैल्यू भी है 45 डिग्री। फिर हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 2 इंटू साइन 45 डिग्री की वैल्यू 1 बाई रूट टू, कॉस 45 डिग्री की वैल्यू भी 1 बाई रूट टू। तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ऊपर आपका 2 आ जाएगा और डिनोमिनेटर में 2 into two root two into root two करेंगे तो भी 2 आ जाएगा। 2 से 2 कैंसिल हो गया तो आपका 1 आ जाएगा। इसे इक्वेशन नंबर 2 ले लेते हैं। फिर हम यहाँ लिखेंगे by equation first and second we get, आपका एल एच एस और आर एच एस क्या है, इक्वल है, यानी L H S is equal to R H S, hence proved. तो आपका जो है यहाँ पर पार्ट 1 का सोल्यूशन हो जाता है। पार्ट नंबर 2 है आपका यहाँ पर प्रूफ करना है, इसका भी हम एल एच एस ले लेते हैं। एल एच एस है कॉस टू ए, यहाँ पर देखेंगे तो कॉस टू इंटू ए की वैल्यू है 45 डिग्री एंड कॉस यहाँ पर टू इंटू फोर्टी फाइव होता है 90, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू होती है 0। इसे हम ले लेते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड। फिर हम यहाँ पर ले लेते हैं R H S. R H S है आपका इसमें दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, यानी कि इसको हम लेते हैं cos square A minus one, फिर हम पुट करते हैं 2 into cos square forty five degree minus one. हम इसे सॉल्व करते हैं, कॉस 45 डिग्री की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू, इसका करते हैं हम स्क्वायर, फिर हम करते हैं minus one, two into one by root two का स्क्वायर होता है टू, माइनस वन, टू से टू कैंसिल हो गया, यानी one minus one is equal to zero. इसे ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 4। फिर इसी में ही आपका आर एच एस का ही एक और पार्ट है, वो है आपका 1 माइनस टू साइन स्क्वायर ए।
हम यहाँ पे रखते हैं value one minus two sine square forty five degree. फिर हम रखेंगे one minus two sine forty five degree की वैल्यू भी होती है वन बाई रूट टू, इसका हम स्क्वायर कर देंगे, यानी one minus two into root two का स्क्वायर होता है वन बाई टू, टू से टू कैंसिल हो गया, यानी one minus one is equal to zero. इसे हम ले लेते हैं इक्वेशन नंबर फाइव। तो हम कहते हैं यहाँ पे कि by equation third, fourth and fifth, third fourth fifth we get L H S is equal to R H S, यानी हेंस प्रूव्ड। तो ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है फ्रेंड्स। ये है क्वेश्चन नंबर 12 का सोल्यूशन। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। Thank you so much for watching.